नमस्कार, Today Bihar News देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ प्रकाश सिंह। पूरा विश्व इन दिनों नोवेल Coronavirus के जद में है, त्राहिमाम की स्थिति है। भारत में लॉकडाउन है, लोग अपने घरों में हैं इसलिए कि वे किसी भी कोरोना के मरीज के संपर्क में ना आ सके और उनमें ये बीमारी संक्रमण से ना फैल सके, क्योंकि ये बीमारी संक्रमण से फैलता है। इसी को लेकर पीएम narendra modi ने पूरे देश में लॉकडाउन कर दिया है, जिसके बाद अब लोग अपने घरों में हैं, साग सब्जियां खरीदने के लिए निकल रहे हैं अपने घरों से। अगर आप भी इमरजेंसी कोई काम हो तो आप अपने घरों से निकले, अन्यथा आप अपने घरों में रहें तभी सुरक्षित हैं, क्योंकि जिस तरह से देश ही नहीं विदेशों में इस वायरस ने दस्तक दी और त्राहिमाम मचाया है, मौत का आंकड़ा दिनों प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। जिस तरीके से चाइना के एक छोटे से शहर वुहान से निकलकर पूरे विश्व में कोहराम मचाने वाले इस वायरस ने अब तक इक्कीस हजार से ज़्यादा लोगों को मौत की नींद सुला चुका है और लगभग पाँच लाख लोग इस वायरस के चपेट में हैं। भारत में भी लगातार मरीजों की संख्या में इजाफा हो रही है, मृतकों की संख्या में भी वृद्धि हो रही है। इसको लेकर सरकार चिंतित है। सरकार का आदेश है कि लॉकडाउन में घरों से आप ना निकले। पीएम narendra modi ने एक ट्वीट के जरिए यह भी कहा था कि जिस सरकार के अंदर लोग, जिस राज्य के अंदर लोग इस लॉकडाउन को नहीं मानते हैं, सरकार उसे कानून का पालन करवाए। पुलिस अब अपने बल का प्रयोग कर रही है। यहाँ तक कि अगर आप अपने घरों से बाहर निकलते हैं तो पुलिस आप पर लाठियां चला सकती है। लेकिन इसी बीच कल शुक्रवार है, यानी कि शुक्रवार जुम्मे का दिन, कल इस लॉकडाउन के बाद पहला जुम्मा है। जुम्मे को लेकर मुसलमान सोच रहे हैं कि आखिर नमाज अदा कहाँ करें, क्योंकि ना मंदिर में पूजा होगी और ना मस्जिद में नमाज पढ़े जाएंगे। तो जाहिर सी बात है कि मुस्लिम समुदाय में इस बात को लेकर अब चिंता बढ़ गई है कि आखिर वे कल नमाज अदा कहाँ करेंगे, मस्जिद में करेंगे या अपने घरों में करेंगे या फिर सड़कों पे करेंगे। इसी बातों को हम आपको बताएंगे कि आखिर इस देश के मुसलमान जो कल शुक्रवार को नमाज अदा करने वाले हैं, वे नमाज कहाँ अदा करेंगे। All India Muslim Personal Law Board के संस्थापक सदस्य हजरत मौलाना खालिद ने इस बारे में मुसलमानों को जानकारी दी है। हैदराबाद के उर्दू मिल्लत टाइम्स के रिपोर्ट के मुताबिक मुसलमानों को कहा गया है कि वे इस जुम्मे की नमाज अपने घरों में अदा करें। कुछ लोग मस्जिद में भी अदा करें इस जुम्मे की नमाज। इससे होगा ये कि मस्जिद की महत्व भी बरकरार रह जाएगी।
हजरत मौलाना खालिद ने कहा कि हजरत मोहम्मद पैगंबर साहब का कहना था कि नमाज आंखों का ठंडक होता है। बड़ी संख्या में अगर मुस्लिम समुदाय के लोग जुम्मे के दिन नमाज अदा नहीं करते हैं तो उन्हें जन्नत नहीं मिलती है। हजरत मोहम्मद पैगंबर साहब का कहना था कि अगर इस देश का या फिर कहीं का भी इस्लाम धर्म से ताल्लुक़ रखने वाले लोग तीन शुक्रवार को जुम्मे की नमाज अदा नहीं करते हैं तो उन्हें जन्नत नहीं मिलेगी, यानी कि पुण्य नहीं मिलेगा, स्वर्ग के वो भागी नहीं होंगे मृत्यु के उपरांत। तो अब आपके जो दिल में संशय थे वे खत्म हो चुके होंगे कि आखिर आप इस जुम्मे को नमाज कहाँ अदा करें। सबसे बड़ी एक और जानकारी हम आपको दे दें कि इस्लाम धर्म से ताल्लुक़ रखने वाले लोग प्रतिदिन दिन भर में पाँच बार अहले सुबह से लेकर रात तक नमाज अदा करते हैं, लेकिन इस्लाम धर्म में शुक्रवार के नमाज का महत्व कुछ ज़्यादा ही होता है। इसलिए लोग संशय में थे, इस्लाम धर्म से ताल्लुक़ रखने वाले लोग इस सोच में थे कि आखिर वे नमाज अदा कहाँ करेंगे। अब All India Muslim Personal Law Board के सदस्य ने कहा है कि आप अपने घरों में ही रहकर नमाज अदा करें या फिर मस्जिदों में ना जाएं। घरों में रहकर आप अगर नमाज अदा करते हैं तो इस बीमारी से जो सब बढ़ता हुआ संक्रमण है इस पे कहीं ना कहीं ज़रूर रोक लगेगी। मस्जिदों में कुछ लोग जाएं, इससे मस्जिदों का महत्व बरकरार रहेगा। फिलहाल देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Today Bihar News को। साथ ही अगर आप वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दें। अगर Facebook पर देख रहे हैं तो पेज लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।